कि जिलास पताल के अंदर इतने लोग गिर गए हैं कि पचास पचास रुपए मान रहे हैं पचास पचास रुपए इन लोगों को शर्माना चाहिए कि पचास रुपए अगर नहीं है तो मैं तो कहता हूं कि कि देलाली करो अब बहुत पैसे मिलैंगे मगर इन जैसे गरीब लोगों से पैसा मत मांगो बरना नीचे से लाठी डालके ऊपर निकाल देंगे मुझे भाइचानू संजीव इंसान कहते हैं और केजिन एडियान न्यूज में आपका स्वागत में घंडी पूर्ट रश्याजाज़ाग। और समाज सेवी संजीव ने आज मेडिकल कॉलिज गेट के सामने धर्ना परदर्शन किया। जो रिश्वत मांते और यहां तक आपको बता दें कि मांसिक डॉक्टर डॉक्टर शेशांग की भी कोई गत बाकी नहीं रखी संजीब का ये कहना था कि इस तरीके से 50-50 रुपई लेकर बदनाम कर रहे हो आप मेडिकल कॉलिज को और इसके साथ साथ सीनियर डॉक्टर को उससे बेता रहे के रंडियों के कोठे पर चले जाओ और वहां पर दलाली कर लो और संजीब ने ये भी कहा दिमाग के डाक्टर को जो चार-चार हजार रुपए की दवा लिखते हैं उन पर भी एक जबरदस तरीके से प्रहार करा संजीब ने के नीचे से लाटी डालेंगे और उपर से निकालेंगे हाला के आपको बाता दे जिस तरीके से संजीब का भाशर था जिस तरीके से मेडिकल कॉलिज के रिश्वत खोर डाक्टरों की धज्जिया उड़ाई है जनता ने जमकर सरहाना की उनके कारे की और संजीब तो वैसी मशूर है अपनी भाशा कड़ोई भाशा में लेकिन आप को बाता दें सीएमेस ने आके ग्यापन लिया और उन्होंने ये भी कहा कि ये वो सीएमेस है जो बेचारे परिशान है सीएमेस की भी नहीं चलती है यहां यहां चलती है तो मेडिकल कॉलिज में परचारिया की चलती है सीएमेस कोई काम नहीं कर सकते सिर्फ खानापुरी के इस्तेमाल करा शायद आज की रात मेडिकल के वो डाक्टर जो के आरोपो के घेरे में हैं उनको नीन तो नहीं आएगी और इसके साथ साथ संजीब ने क्या कुछ कहा आपको विस्तार से हम सुनवाएंगे लेकिन परिशान जनता ने जम कर सराना की संजीब की और ये भी कहा के हकिकत यही है जो आप बता रहे हो क्या कुछ हुआ हम आपको विस्तार से सुनवाते हैं संजीब ने करा धर्रा परदर्शन मेडिकल कॉलिज के गेट के सामने और जब संजीब की खुली भाशा तो रुकने का नाम ही नहीं लिया और परत दर परत संजीब उधरते चले गए क्या कुछ कहा कैसे कहा क्यूं कहा आप खुदी सुदिए तो पैसे किस बात के अगर पैसे ही होते तो प्राइवेट में जाते अब आप ये देख लीजिए जिलानिकारी महोदे कि जिलास पताल के अंदर इतने लोग गिर गए हैं कि 50-50 रुपए मांग रहे हैं 50-50 रुपए इन लोगों को शर्म आना चाहिए मैं तो कहता हूँ कि 50 रुपए अगर नहीं है तो मैं तो कहता हूँ कि किसी रंडियों के कोठे पे जाके दलाली करो अब बहुत पैसे मिलेंगे मगर इन जैसे गरीब लोगों से पैसा मत मांगो बरना नीचे से लाठी डाल के उपर निकाल देंगे मुझे पैसा को देखो और इसके हालात देखो ये जिन्दिगी और मौस से जूज रही है मगर यहां के डाक्टरों को और जिला मेडिकल कालिज के अफसरों को शर्म नहीं आती दूप के मर जाओ चुलू पर पानी में अगर पानी ना मिले तो किसी गंदी नाली में दूप के मर जाना हराम जादो ये जिला स्पताल नहीं है ये समसान घाठ है यहां लोग इलाज कराने आते हैं मगर मौत के मुँ में समाज आते हैं आप बैठी है आप इहां ही बैठी है दीप कुमार नाम है जो जिला मेडिकल हॉस्पिटल में भरती है और जो डाक्टर है मानसिक का और जो डाक्टर है मानसिक का वो इन्हें 2-4-4-4,000 रुपई की तभाएं बहर से लिखता है अरे क्यो भाए डाक्टर साफ तुम्हें तो हराम की मिल लएएं चौरी करें टाका डाले टकैती डाले कहां से पैसार आए जो इसका कोई नहीं है डाक्टर साफ शरम करो कोई डाक्टर साफ शरम करो दूब मरो चिल्लू वर पानी में, अब पानी ना मिले तो किसी गंदी नाली के गटर में डूपके मर जाओ। दूब मेरे दो आप्रेशन हो चुके हैं? अच्छा अब क्या पढ़ानी है? यह जाक्टरों ने क्या कहा आप परेशन होगा, अभी आप यहाँ बैठिये अभी डाक्टर आएंगे, अभी तुम्हें दिखवाया जाएंगे, क्योंकि इसलिए यह सब के सब बहुत साले हराम जाते हैं इनके इनके लिए करीब कोई माइने नहीं रखता क्योंकि यह तो साले हराम की भैठे हुए खान है इन्हें तो नाबर साथ आप सीएमस साथ मेरी आपकी बाफतालाब हुई थी जाट के दो बज़े मैं आपको वभी पढ़के सुनाता है तुनिये सब लोग सीएमस साथ का कहना है कि जिला अस्पताल जब से मेडिकल कॉलिक बना है तब से सीएमस की पोश्ट का कोई वजूत नहीं रहा यह आपके बोल है मेरे पास रिकार्डिंग है सीएमस साथ किसी भी डाक्टर को किसी भी नर्स को कोई आ मेरे पास रिकार्डिंग है शरम आना चाहिए प्रधानाचार के लिए सीएमस एक ऐसी पोश्ट है जो पूरे आस्पिटल को अपनी पावर में रखता है इसे मेडिकल कालिज बना दिया मेडिकल कालिज के नाम पर यह सिर्फ एवल सफेद हाती है जिला बोड देखिए सामन को सबस्क्राइब जरूर करें और बेल आइकों को दबाना ना भूलें ताकि आप कोई भी नई वीडियो का अपडेट मिसना कर पाएं